आज हम Bhagavad Gita chapter 18 the perfection of renunciation के श्लोक 8 को कवर करने वाले हैं। रोज की तरह पहले मैं संस्कृत में श्लोक को पढ़ूंगी, उसके इंग्लिश ट्रांसलेशन को देखेंगे और मीनिंग को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दुःखाम इति इवा यत् कर्मा काया क्लेशा भयात् त्यजेत् सा कृत्वा रजसां त्यागां नैवा त्यागा फलां लभेत्। Anyone who gives up prescribed duties as troublesome or out of fear of bodily discomfort is said to have renounced in the mode of passion. Such action never leads to an elevation of renunciation. जैसे पहले दिन भी हमने सीखा था कि अगर आपका कोई दायित्व है तो वो आपको पूरा करना ही पड़ेगा। अगर आपने शादी कर ली और आपको बाद में लगा कि नहीं, मुझे अभी तो अपने सांसारिक जीवन से मुक्ति चाहिए और मुझे अभी भगवान के जीवन में, मतलब भगवान के बारे में ही सिर्फ सोचना चाहिए, तो वो इग्नोरेंस है। आपको सांसारिक जीवन से मुक्ति नहीं चाहिए, उसके अंदर ही भगवान को फ्लेवर को लाइए। अगर आपने किसी का दायित्व ले लिया है, संसार का दायित्व ले लिया है, मैरिज करने का दायित्व ले लिया है, तो आप उसके अंदर भगवान को लाइए, उसके साथ में जिए, ठीक है। अगर आपने किसी भी फॉर्म में ऐसे ड्यूटीज़ को छोड़ दिया सोच कर कि ये तो बहुत ट्रबलसम है, बहुत ही डिस्कम्फर्ट देती है, या फिर डर लगता है आपको नहीं इसके चलते मेरा भक्ति नहीं हो पाया, तो, तो वो भी मोड ऑफ पैशन है, वो भी गलत है। सो यहाँ के एक्सप्लेनेशन को समझते हैं। One who is in Krishna consciousness should not give up earning money out of fear that he is performing fruitive activities. If by working one can engage his money in Krishna consciousness, or if by rising early in the morning one can advance in transcendental Krishna consciousness, one should not deceit out of fear or because such activities are considered troublesome. Such renunciation is in the mode of passion. The result of passion work, passionate work is always miserable. If a person renounces work in that spirit, he never gets the result of renunciation. तो अगर किसी ने आ, कोई भी काम छोड़ा ये डर से कि अगर मैं पैसा कमा रहा हूँ मतलब मैं आ, बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक जीवन में चला जा रहा हूँ, मुझे सब कुछ छोड़ छाड़ के सिर्फ भगवान का भक्ति करना चाहिए। आप जितना भी पैसा कमा रहे हो उसी से आप आ, या तो भगवान की भक्ति करो या फिर भगवान की भक्ति करते हुए पैसे कमाओ। मतलब you should have your materialistic life and spiritual life का बैलेंस एक साथ में। जैसे मैं टैरो रीडिंग करती हूँ, वहाँ पे एक कार्ड था balance between spirituality and practicality. अपने ज़िंदगी के साथ साथ भगवान को उसका एक फ्लेवर बना करके चले, भगवान की भक्ति का फ्लेवर। भगवान तो ऐसे ही हमारी ज़िंदगी के हिस्सा है ही, पर उसका जो है फ्लेवर बना के चले। उससे क्या होगा, हमारे सारे जो नेगेटिविटी है वो दूर रहेगी और साथ साथ भक्ति भी होगी, कामकाज भी होगा। यही तक है श्लोक number 8 of Bhagavad Gita chapter 18। अगले दिन हम श्लोक 9 को कवर करेंगे। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय श्री राम।